अब जो चीज़ हम देखने वाले हैं वो है मैट्रिसेस के ऑपरेशंस कौन-कौन से होते हैं और मैट्रिसेस को किस तरीके से देखा जाता है, और साथ ही हम डिटर्मिनेंट को भी देखेंगे and there are many other concepts about matrices जो हम देखने वाले हैं। तो मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। ये मेरा नोट बोर्ड आपके सामने आ रहा है और लेट्स सी कि हमारे पास कौन-कौन से ऐसे मैट्रिक्स के ऑपरेशंस होते हैं जो हम, अ, फॉलो कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे सबसे पहला जो मैट्रिक्स का ऑपरेशन है दैट इज एडिशन और subtraction. Addition and subtraction, not subtraction is subtraction, sorry for that. तो मैट्रिक्स अगर दो हमारे पास आ जाते हैं, से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक मैट्रिक्स है ए और एक मैट्रिक्स है मेरे पास बी। अब ए के जो वैल्यूज़ हैं वो है वन टू थ्री फोर और जो बी की वैल्यू है मेरे पास फोर वन ज़ीरो फाइव है, ठीक है। हमने इस इनको ऐड कैसे करना है? ऐड करने के लिए ए प्लस बी का साइन आएगा और ए प्लस बी के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं हम उनको देखते हैं, वो होंगी हमारे पास ए प्लस बी के अंदर। हमने सिंपली क्या करना है, जो ये वाली क्वांटिटी है इसको पहले के साथ, दूसरे को दूसरे के साथ, तीसरे को तीसरे के साथ, चौथे को चौथे के साथ हमने जमा कर देना है। तो सिंपली हमारे पास one plus four, three plus zero, two plus one and four plus five आ जाएगा। तो ये हमारे पास जो आंसर आएगा वो होगा फाइव थ्री थ्री नाइन। ये हमारे पास एडिशन करके हमारे पास जो है वो एक मैट्रिक्स बन जाता है इसको ऐड करने के बाद। इसी तरीके से जब सब्सट्रैक्ट करेंगे सेम मैट्रिसेस को, मैट्रिसेस को, तो वो हम देखते हैं कि वो किस तरीके से हम करते हैं। मैं यहाँ पे ए माइनस बी लिखता हूँ और ए माइनस बी, इसको करने के लिए हम ए की वैल्यू लिखते हैं विच इज़, अब वही चीज़ है जहाँ पे माइनस का निशान था वहाँ पे, अ, वहाँ पे, अ, जहाँ पे प्लस का था वहाँ पे माइनस हो जाएगा। Three minus zero, two plus one and four plus five, ये हमारे पास आ गई हैं। और इनकी बेस पे अगर हम देखें तो हमारे पास जो आंसर आता है दैट इज़ माइनस थ्री, ठीक है, और यहाँ पे थ्री, यहाँ पे हमारे पास भी थ्री आता है, बल्कि हमने ये प्लस लिख दिया मैंने, it should be minus, these both should be minus, और यहाँ पे हमारे पास आता है वन एंड यहाँ पे माइनस क्या आएगा वन। तो इस तरीके से हमारे पास एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन हो जाती है। अब एडिशन और सब्सट्रैक्शन कब ज़रूरी है, क्यों ज़रूरी है, इसकी मेन रीज़न ये है कि अब आप जब आप दो ट्रांसफॉर्मेशन को बढ़ा के दिखाते हैं, यानी कि नाइन्टी की रोटेशन लेकिन साथ में आप एक ऐसी ट्रांसफॉर्मेशन दिखाते हैं जो दो गुना कर देती है चीज़ों को, तो 90 की रोटेशन दुगना करके, तो मतलब ये कि दो ट्रांसफॉर्मेशन को जब आप ऐड करके लगाएंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से, अ, आंसर आएगा एडिशन का। अगर एक ट्रांसफॉर्मेशन में से दूसरी को माइनस करते हैं तो ऑब्वियसली हमारे पास जो आंसर आता है वो सब्सट्रैक्शन वाला आएगा। ये हमारी linear algebra के अंदर मैट्रिसेस जो है उनका यूज होता है।